महोबा में जश्न ए ईद मिला दुन्नबी का त्योहार इस बार बड़े ही अदब और आस्था के साथ मनाया गया. ये दिन इसलाम धर्म के आखिरी पैगंबर हजरत मुहम्मद सहाब के जन्म दिन की खुशी में मनाया जाता है और पूरी दुनिया में मुसल्मानों के लिए अत्यधिक महत्व रखता है. इस अफसर पर लोग पैगंबर की शिक्षाओं को याद करते हैं, जो प्रेम, भाईचारे और इंसानियत की शिक्षा देते हैं. इस वर्ष महोबा में इस धार्मिक आयोजन को खास बनाने के लिए शेहर भर में व्यापक तैयारियां की गई थी. पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा की द्रिष्टी से पुखता इंतजाम किये थे, ताकि कारिक्रम, शान्तिपून और व्यवस्थित ढंक से संपन्न हो. दोपहर दो बजे, अब्बा हुजूर की दरगाह से पारंपर एक जुलूस की शुरू आत हुई, जिसमें सैकडों की संख्या में लोग शामिल हुए. जुलूस शहर के चिन्हित मारगों से होते हुए गुजरा, जहां पर विभिन्न स्थानों पर लोगों ने उसका गर्म जोशी से स्वागत किया. स्थानिय लोगों ने जुलूस में शामिल होने वालों के लिए जगह-जगह पर पानी, शर्बत, मिठाईयां और अन्य खाद्य सामगरी वित्रित की, जिससे सामुदाइक प्रेम और एक जुटता का संदेश और अधिक प्रबल हुआ. इस जुलूस में न केवल मुस्लिम समुदाई के लोग शामिल हुए, बलकि अन्य धर्मों के लोग भी प्रेम और सद्भावना के साथ जुलूस का हिस्सा बने, जो सामप्रदाइक सौहार्द्र का एक उतकृष्ट उदाहरण पेश करता है. जुलूस के दौरान विभिन धार्मिक और सांस्कृतिक संदेशों का प्रसार किया गया, जिसमें पैगंबर मुहम्मद की शिक्षाओं और उनके द्वारा दिये गए मार्ग दर्शन को दोहराया गया. अंततह जुलूस का समापन बड़े ही शांतिपूर्ण और सौहार्द्रपूर्ण माहौल में हुआ, जो शहर की एकता और भाईचारे की भावना को और भी मजबूत करता है. चाहता है की वाल। फ्रहाण प्रहुंत क्या गूआज बड़े हुआर्ण प्रहाण दोपूर्ण चर्म हमलबूद्रण को धुझाता है. कर दो